हाइदरबाद में एक पशुचिकित्सक से ग्यांग रेप और हत्या के बाद से एक मेसेज वाइरल है जिसका दावा है कि मोधी सरकार ने IPC में नई धारा 233 की शुरुआत की है जिसके तहट यदि कोई व्यक्ति महिला से बलतकार करने का प्रयास करता है तो यह कानून उस महिला को आत्मरक्षा के लिए उस व्यक्ति की हत्या करने की अनुमती देता है क्या है सच्चाई? धारा 233 आत्मरक्षा से संबंदित नहीं है बलकि इसमें जाली नोटों के लिए सजा के प्रावधान का उल्लेख है IPC की धारा 96 से 106 आत्मरक्षा की अधिकार से संबंदित है आत्मरक्षा का प्रावधान धारा 100 में दिया गया है जो हमलावर की मौत का कारण बन सकती है यदि हमला बलतकार करने के इरादे से हूँ इसके अलावा धारा 96 से 106, 1860 से IPC का हिस्सा है और इसे हाल में किसी संशोधन से नहीं जोड़ा गया है इस तरह यह दावा कि मोधी सरकार ने यह प्रावधान लागू किया है गलत है धन्यवाद